Channel पर अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना, क्योंकि unique videos की लिस्ट पड़ी है। और हाँ, इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना, शेयर करना और आपके अगर कुछ सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछ लेना।
तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको Threads एप्लीकेशन के बारे में बताने वाले हैं। ये जो एप्लीकेशन है ये Instagram का ही एप्लीकेशन है। Instagram का एक नया social media application है और आप लोगों ने हाल फिलहाल में इसके बारे में सुन ही लिया होगा। 50 मिलियंस डाउनलोड हो गए उसके, आ, मतलब 10-15 दिन में ही जो है 50 मिलियन डाउनलोड हो गए, इतना पॉपुलर हो गया ये एप्लीकेशन। और आप लोग इस एप्लीकेशन को ज़रूर जो है यूज़ कर सकते हो। इस एप्लीकेशन का जो है थोड़ा सा यूसेज ब्रीफ में यहाँ पे बता देते हैं कि Twitter जिस तरह से काम करता है बिल्कुल उसी तरह से ये थ्रेड एप्लीकेशन काम करता है। जो चीज़ें आप Twitter में कर सकते हो वही चीज़ें यहाँ पर आप आगे फ्यूचर में कर पाओगे। मतलब सिंपल सा फंडा है, सिंपल सी चीज़ है कि Twitter जो काम करता है वही चीज़ आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेगी। Twitter के जो सारे कॉन्सेप्ट्स हैं वो यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलेंगे और यहाँ पर आपका Instagram का अकाउंट ही आपको यूज़ करने के लिए मिल जाएगा। तो थ्रेड एप्लीकेशन के बारे में जो लोग जानते हैं वीडियो को स्किप कर सकते हैं, जो लोग नहीं जानते वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। चैनल पे अगर आप नए आए हो तो नीचे जाके सब्सक्राइब बटन पर क्लिक ज़रूर करें, नोटिफिकेशन को ऑल पे सेट करें। मैं हूं आपका दोस्त Jitu Raj. चलिए शुरू करते हैं आज के इस नए एपिसोड को। तो दोस्तों हम लोग एक और नए social media application के बारे में जानने वाले हैं और ये एप्लीकेशन काफ़ी कम टाइम में काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हो गया है। और ये जो एप्लीकेशन है ये जो है 27 जून को ही जो है लॉन्च हुआ है और लास्ट अपडेट इसका कुछ 10 जुलाई का है। और इस एप्लीकेशन की बात करें तो एप्लीकेशन Instagram की ओर से ही आता है, <clears throat> यानी कि आप Instagram आप लोग यूज़ करते हो तो Instagram का ही एप्लीकेशन है। और इस एप्लीकेशन का जो उद्देश्य है बिल्कुल सेम Twitter के जैसा ही, आप लोग Twitter के बारे में जानते ही हो Twitter क्या है और Twitter क्या काम आता है, बिल्कुल उसी तरह से ये थ्रेड एप्लीकेशन भी काम आएगा। आप Instagram का ही अकाउंट इसमें यूज़ कर सकते हो। अब इसमें आपको कैसे जो है लॉगिन करना है, किस तरह से जो है आप इसको यूज़ कर पाओगे, सारी चीज़ें हम लोग जानते हैं। तो आप लोगों के पास Instagram का यूज़र आईडी या मोबाइल नंबर या फिर ईमेल आईडी जो भी होगा वो, और आपका Instagram का जो पासवर्ड है वो पासवर्ड आपको यहाँ पर ज़रूरी होगा। तो आप इस अकाउंट में लॉगिन करने के लिए <clears throat> सॉरी गला थोड़ा सा ख़राब है मेरा, तो Instagram में जिस तरह से लॉगिन करने के लिए आप यूज़र आईडी, पासवर्ड या ईमेल आईडी वगैरह लेते हो, वो ईमेल आईडी पासवर्ड आपको यहाँ पर भी देना है। सेम आपका अकाउंट यहाँ पर आ जाएगा, सेम वही प्रोफाइल नेम, सेम वही सब कुछ आपका यहाँ पर ऐड हो जाएगा। यहाँ पर आप फॉलोअर गेन कर सकते हो, दूसरों को फॉलो कर सकते हो, पोस्ट कर सकते हो और जो है जो दूसरे पोस्ट कर रहे हैं उनके पोस्ट को रिप्लाई कर सकते हो, कमेंट कर सकते हो, लाइक कर सकते हो, शेयर कर सकते हो, मतलब बहुत सारी चीज़ें हैं वहाँ पर। तो हम लोग ये देखेंगे। तो थ्रेड एप्लीकेशन को ओपन करेंगे हम लोग।
Threads.
Threads. Follow.
जैसे हम एप्लीकेशन को ओपन करते हैं, इसके होम बैक ओवरव्यू हर एप्लीकेशन में जैसे होता है होम बैक ओवरव्यू के ऊपर बॉटम में कुछ टैब्स होते हैं तो वो हम देखेंगे।
Feed. Button. Feed. Button.
सबसे पहला टैब है बॉटम लेफ़्ट कॉर्नर में फ़ीड वाला, उसके बाद देखेंगे।
Search. Button.
दूसरा टैब है सर्च वाला, तीसरा क्रिएट वाला टैब है, चौथा एक्टिविटी वाला टैब है और पांचवा जो टैब है वो आपका प्रोफ़ाइल वाला टैब है।
Create. Button. Activity. Button. Profile. Button.
<clears throat> तो हम लोग जो है यहाँ पर एक्टिविटी टैब वाले पर सिलेक्ट करेंगे, सॉरी फीड वाले टैब पर हम लोग सबसे पहले सिलेक्ट करेंगे।
Feed.
अब फीड वाले टैब पर क्या होता है ना कि आपको यहाँ पर आ, कुछ लोग होते हैं जो आ, मतलब ट्रेंडिंग में कुछ Threads यहाँ पर चल रहे होते हैं, वो यहाँ पर दिखाई देंगे।
Photo by Sarcasm on July 12th. Sh- Photo by Sarc.
कुछ यहाँ पर आ, मतलब सारी चीज़ें, कुछ फोटोज़ वीडियो जो भी ट्रेंडिंग में चल रहा है वो यहाँ पर आपको टॉप में दिखाई देगा, तो आप वहाँ से देख सकते हो। सर्च में सर्च में सिंपल जो है आप किसी को भी सर्च कर सकते हो।
Search. Button.
यहाँ पर जैसे सर्च पे क्लिक करते हो एक एडिट बॉक्स ओपन होता है, किसी को भी आप सर्च कर सकते हो।
Edit box. Search.
अभी अगर आप फर्स्ट टाइम लॉगिन कर रहे हो तो आप tech assistant for blind को सर्च करो, हम यहाँ पर आपको दिखाई दे जाएंगे, आप हमें फॉलो कर सकते हो। तो सर्च में किसी को भी सर्च कर सकते हो, आपके फ्रेंड्स फैमिली में अगर कोई आपको लगता है कि यहाँ पर थ्रेड में आए होंगे तो आप उनको ईजिली सर्च कर सकते हो।
Create. Button.
क्रिएट वाला टैब उसके बाद आता है।
Search. Create. Button.
क्रिएट वाले टैब में आप लोग पोस्ट क्रिएट कर सकते हो, दिखाते हैं आपको।
Cancel. Button. System status.
सीधे कैंसिल बटन पे जो है आपका कर्सर जाता है और
Choose input method. Multilingual typing. Board. Showing English. India. Q W E R T Y.
कैंसिल बटन पे आपका कर्सर जाएगा, एडिट बॉक्स होगा यहाँ पर ऊपर टॉप में।
Add to thread. Button. Disabled. Capital K. P capital. Editing. K. Edit box. Window threads.
ठीक है, ये देखिए एडिट एडिट बॉक्स में जो है यहाँ पर आ, मतलब जो भी आपको लिखना है वो आप लिख के पोस्ट कर सकते हो।
Delete.
जैसे अभी हमने के लिखा, अब यहाँ पर देखिए
I I I. Editing. K. Attach media. Button.
अटैच मीडिया का बटन मिल रहा है, आप मीडिया अटैच कर सकते हो यहाँ से।
Add to thread. Button.
ऐड टू थ्रेड का बटन मिल रहा है, ऐड टू थ्रेड कर सकते हो। यहाँ पर यहाँ पर कोई भी रिप्लाई कर पाएगा इस थ्रेड में, पोस्ट कर सकते हो।
Anyone can reply. Post.
ठीक है, तो सिंपल आपको पोस्ट पे क्लिक करना है, आपकी जो जो वो जो आपका ये पोस्ट है वो पोस्ट पब्लिक हो जाएगा। ठीक है, हमने भी एक पोस्ट कर रखा है, आप लोगों को आप लोग जब हमें सर्च करोगे तो आपको हमारी पोस्ट वहाँ पर दिखाई दे जाएगी। तो ईजिली आप यहाँ से जो है पोस्ट कर सकते हो और ये काफ़ी ज़्यादा एक्सेसिबल है।
Keyboard. Discard thread. Heading. Discard.
<clears throat> यहाँ पर कोई भी इनएक्सेसिबिलिटी नहीं है और कोई एड्स वगैरह अभी यहाँ पर दिखाई नहीं दे रही है।
Threads. Search.
तो सिंपल आप क्रिएट में जाके इस तरह से जो है पोस्ट क्रिएट कर सकते हो, जो हमने आपको बताया।
Create. Button.
अब यहाँ पर एक्टिविटी वाला टैब है, जो भी वहाँ पर एक्टिविटी हो रही है, जो सारी चीज़ें वो यहाँ पर आपको दिखाई देगी एक्टिविटी वाले टैब में।
Activity. Button. Profile. Button.
प्रोफाइल वाले टैब में जाऊँगे आप तो आपको आपको आपकी प्रोफाइल सारी दिखाई देगी, दिखाते हैं हम आपको।
More option. High blind and vision. Tech assistant for button.
ठीक है, ये हमारी प्रोफाइल है, ये हमने जो पोस्ट की थी ये पोस्ट यहाँ पर दिखाई दे रही है।
Like button. Public profile. Instagram.
Settings. Button.
Instagram profile यहाँ पे सेटिंग है, सेटिंग में आपको अगर आपको कुछ चेंजेस करने तो कर सकते हो। डिफ़ॉल्ट में जो सेटअप होता है वो तो वैसे ठीक ही है, लेकिन आपको अगर कुछ चेंजेस करने तो कर सकते हो आप। प्राइवेसी वगैरह अगर आपको कुछ चेंजेस करने तो कर सकते हो।
Tech assistant for blind.
ये हमारी प्रोफाइल है,
Unlabeled. Tech assistant. Threads.net. Zero followers. Button.
फिलहाल ज़ीरो फॉलोअर्स है, अभी भी अकाउंट हमने बनाया है।
Edit profile. Button.
प्रोफाइल को यहाँ से एडिट कर सकते हो आप, प्रोफाइल को यहाँ से शेयर कर सकते हो।
Share profile. Button. Threads. Tab.
अब यहाँ पर यहाँ पर प्रोफाइल में आने के बाद भी दो टैब है, एक तो Threads टैब है, रिप्लाई टैब है, ठीक है।
Replies. Tab. Two hours ago.
अब हमें हमने टू आवर्स को मतलब दो घंटे पहले एक पोस्ट किया था,
Tech assistant for reply. Button.
यहाँ से अब रिप्लाई भी कर सकते हैं हम खुद ही, रीपोस्ट भी कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं इस पोस्ट को,
Repost. Button. Share. Button. Feed. Detect. Search.
ठीक है।
Detected.
ये आगे जो टैब है वो सारे के सारे जो टैब है वो हमारे स्टार्टिंग वाले जो हमने देखे वो यहाँ पर आ गए,
Icon. Magnify. Feed. Share. Repost. Reply. Tech. Two hours. Reply. Threads. Tab.
ठीक है। ये Threads वाला टैब है, आपने जितनी भी पोस्ट कर रखी है, जितने भी Threads आपने किए हुए हैं वो आप यहाँ से देख सकते हो। और अगर आपको ये देखना है कि आपके Threads पे किस किन लोगों ने जो है रिप्लाई दी है तो वो रिप्लाई वाले में जाके आप इजीली रिप्लाई दे सकते हो।
Replies. Tab.
तो यही सिंपल सा फंडा है Threads एप्लीकेशन का। आपको बिल्कुल Twitter के जैसे ही आपको यूज़ करना है। और अभी अभी रिसेंटली एप्लीकेशन बना है तो अराउंड कुछ 50 मिलियंस जो है इसके डाउनलोड हो चुके हैं। तो आप लोग भी डाउनलोड करो और जो है यूज़ करो इस एप्लीकेशन को। और जो भी आपके टॉपिक्स हैं, नए नए ट्रेंडिंग टॉपिक्स, न्यूज़ वगैरह सब कुछ आपको यहाँ से जानने के लिए और सीखने के लिए मिलेगा। तो आप लोग जो है इस एप्लीकेशन का यूज़ ज़रूर करें, वीडियो ज़रूर सभी के साथ शेयर करें, चैनल पे अगर नए हो सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन कॉल पे सेट करें। मैं मिलता हूँ किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।
Stop.